हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनू आप सभी का दोस्त। तो आज का हमारा जो वीडियो है इसमें मैंने ITI mechanic diesel trade के स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का यहाँ पे कलेक्शन किया है। यहाँ पे मैंने टोटल 290 क्वेश्चंस को प्रिपेयर किया है जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। इस वीडियो के अंदर हम इन सभी प्रश्नों को कवर नहीं कर सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा है, इसीलिए इस वीडियो के लिए मैंने दस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को रखा है जिन्हें इस वीडियो में हम कवर करेंगे और बाकी के जो प्रश्न होंगे उनकी मैं आपको PDF प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। वहां से जाकर के आप PDF को ईजिली डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना ज़्यादा समय लिए। तो यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न है, कौन सा पुर्जा एक इंजन से आवाज़ कम करने के लिए बना है? तो इंजन चलते समय काफ़ी आवाज़ आती है, उस आवाज़ को कम करने के लिए किस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है? आपने देखा होगा कि जो बड़े व्हीकल्स होते हैं जैसे कि ट्रक है, बस है, उनके इंजन काफ़ी आवाज़ करते हैं। इसके अलावा कुछ गाड़ियां ऐसी होती हैं जिनमें चार सिलेंडर इंजन होने के बावजूद भी उसके पास नज़दीक खड़े होने पर भी आपको आवाज़ सुनाई नहीं देती है। तो जो उस आवाज़ को कम करने के लिए हम जो है, जो एग्जॉस्ट सिस्टम होता है जहाँ से इंजन का जला हुआ जो धुआं है वो बाहर निकलता है, वहाँ पे जो साइलेंसर होता है उसके बीच में एक उपकरण होता है जिसे कहते हैं मफलर, जो कि इंजन की आवाज़ को कम करने का काम करता है। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। दूसरा प्रश्न है, रेडिएटर कोर सामान्य रूप से किससे बना होता है? तो जो रेडिएटर होता है जो कि इंजन को ठंडा रखने का काम करता है, उसके अंदर जो पानी होता है वो पानी पतली पतली नालियों से होकर के गुजरता है। वो जो छोटे छोटे पाइप होते हैं वो पीतल धातु के बने होते हैं, जो कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही है। तीसरा प्रश्न है, पिस्टन के संचालन में इंजन के वाल्व खुलते और बंद होते हैं। तो जब इंजन चलता है तो जो उसके वाल्व हैं वो कभी खुलते हैं कभी बंद होते हैं। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं वाल्व टाइमिंग, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही है। चौथा प्रश्न है, यदि थर्मोस्टेट वाल्व बंद स्थिति में रहता है तो क्या होगा? तो इंजन के अंदर जो थर्मोस्टेट वाल्व होता है वो इंजन को ठंडा रखने का काम करता है। तो ये जो वाल्व है अगर ये बंद ही रहता है तो ये इंजन को ठंडा नहीं कर पाएगा, इससे इंजन जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा गर्म हो जाएगा। तो ऑप्शन जो सी है यहाँ पे आपका सही है। पांचवा प्रश्न है, किस प्रकार के इंजन लेआउट में सबसे अधिक ईंधन दक्षता होती है? यानी कि जो फ्यूल होता है उसका सबसे अच्छे तरीके से उसमें इस्तेमाल होता है। तो जो रेडियल इंजन होता है उसमें फ्यूल का काफ़ी अच्छे से इस्तेमाल होता है और उसमें ताकत भी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो जो रेडियल इंजन होता है वो ज़्यादातर एरोप्लेन के जो हवाई जहाज होते हैं उनमें इस्तेमाल किया जाता है। छठा प्रश्न है, एक इंजन में पानी की जैकेट्स डैश में प्रदान की जाती है। तो इंजन के अंदर जो सिलेंडर होता है, जैसे कि सिलेंडर आपने देखा होगा इस प्रकार से होता है, उसके अंदर जो पिस्टन होता है वो चलता है। तो जब ये पिस्टन जलता है, यहाँ पे आग जलती है, तो उसको ठंडा रखने के लिए इस सिलेंडर के चारों तरफ एक जैकेट बनाई जाती है और उस जैकेट में भरा जाता है पानी, और वो जो पानी होती है वो रेडिएटर के माध्यम से घूमता रहता है और ठंडा होता रहता है। तो ये जो जैकेट है ये कहाँ पे बनाई गई है? ये बनाई गई है सिलेंडर ब्लॉक के अंदर, जो कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका सही है। सातवां प्रश्न है, डायनेमो में ब्रश डैश से बने होते हैं। तो जो डायनेमो होता है वो डीसी करंट पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिनसे गाड़ी के इलेक्ट्रिकल उपकरणों को हम जो है चला सकते हैं। तो जो डायनेमो के ब्रश होते हैं वो कार्बन के बने होते हैं, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही है। आठवां प्रश्न है, पिस्टन के निचले हिस्से को डैश कहा जाता है। तो पिस्टन का जो नीचे का हिस्सा होता है, जैसे कि यहाँ पे ये एक पिस्टन है, ये इसका ऊपरी भाग है जो कि काफी गर्म रहता है। तो इसी पिस्टन का जो नीचे वाला हिस्सा होता है, इस एरिए को हम क्या कहते हैं? इसे कहते हैं हम स्कर्ट, जो कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही है। नौवां प्रश्न है, इंजन सिलेंडर के आंतरिक व्यास को डैश कहा जाता है। तो इंजन सिलेंडर का जो अंदर का व्यास होता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम इंजन का बोर, कि वह इंजन कितने बोर का है। तो ऑप्शन जो ए है यहाँ पे आपका सही है। और जो बोर होता है उसको हम एम एम में मापते हैं, जैसे कि 100 एम एम, डेढ़ सौ एम एम, दो सौ एम एम। दसवां प्रश्न है, डीजल इंजन में टैकोमीटर क्या मापता है? तो जो टैकोमीटर होता है वो इंजन के आरपीएम को मापता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, जो इंजन का आरपीएम यानी कि राउंड पर मिनट होता है, जो इंजन का फ्लाई व्हील होता है वो एक मिनट में जितने चक्कर लगाता है उनकी जो काउंटिंग है वो टैकोमीटर के द्वारा की जाती है। तो ऑप्शन जो बी है यहाँ पे आपका सही है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो हो गया कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अगर आपका कोई और सवाल है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।